And welcome back to my YouTube channel UGC NET JRF history. So students, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है अलाउद्दीन खिलजी। लास्ट वीडियो में हमने जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में बात की थी। आज की वीडियो में हम अलाउद्दीन खिलजी का प्रारंभिक जीवन और उनकी जो महत्वपूर्ण अभियान हुए हैं उत्तर भारत और दक्षिण भारत पर, उनके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज की जो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट, सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी का जो टाइम पीरियड है, जो कि इन्होंने दिल्ली की गद्दी पर कब से कब तक शासन किया, ये हम देख लेते हैं। तो बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक इन्होंने दिल्ली की गद्दी पर शासन किया। इनके जो बचपन का नाम था, राज्याभिषेक इनका बारह सौ छियानवे में ही हुआ था। पहले के शासक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी थे और उत्तरवर्ती जो शासक, बाद के जो शासक हुए हैं वो शिहाबुद्दीन उमर थे। और जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के टाइम पर ये अवध के राज्यपाल नियुक्त किए गए थे बारह सौ छियानवे में, और फिर ये कड़ा के राज्यपाल भी रहे हैं कुछ टाइम ग्यारह सौ इक्यानवे से बारह सौ छियानवे। इनका जन्म जो है, इनका बचपन का नाम अली गुरसाब था। जन्म जो है बारह सौ छियासठ या सड़सठ में हुआ था और निधन जो है दिल्ली में ही हुआ और समाधि भी इनकी दिल्ली भारत के अंदर ही है। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है जलालुद्दीन के भतीजे थे और दामाद भी थे। तो ये जो है सिंहासन पर इनका जो पालन पोषण जो है जलालुद्दीन खिलजी फिरोज खिलजी ने किया था इनके पिता की मृत्यु के बाद में, और उन्हें अपना दामाद बनाया था। जब जलालुद्दीन खिलजी सुल्तान बने तो इलाहाबाद में कड़ा मानिकपुर की जागीर जो है अलाउद्दीन खिलजी को दे दी गई थी। और ऐसा माना जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी जो है शुरू से ही बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी व्यक्ति थे। जैसे ही उसे राजगद्दी हथियाने का मौका मिला तो उसने जो है अपने चाचा जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या करके कड़ा मानिकपुर में और अपने आप को सुल्तान घोषित कर दिया। तो जुलाई बारह सौ छियानवे में इन्होंने सुल्तान घोषित किया अपने आप को। और अलाउद्दीन ने सिकंदर साहनी या द्वितीय सिकंदर साहनी की उपाधि धारण की। ये इनकी उपाधि थी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि सिकंदर साहनी या द्वितीय सिकंदर साहनी की उपाधि इन्होंने धारण की। सिंहासन की प्राप्ति कैसे की इन्होंने? जलालुद्दीन की हत्या के बाद में अलाउद्दीन को तुरंत गद्दी न प्राप्त हो सकी, क्योंकि उस टाइम मलिका ए जहां जो जलालुद्दीन की पत्नी थी विधवा, उसको अपने पति की जब हत्या का समाचार मिला तो उसने जो है तुरंत अपना छोटा पुत्र, जो उसके पुत्र का नाम था कद्र खां, उसे जो है रुकनुद्दीन इब्राहिम के नाम से गद्दी पर बैठा दिया और अपने बड़े पुत्र अरकली खां को मुल्तान से बुला लिया, क्योंकि अरकली खां जो है उस टाइम मुल्तान में था तो उसको वो बुला लेती है। अलाउद्दीन जो है अभी जो है कड़ा मानिकपुर में ही थे। जैसे ही उन्हें इस घटना का पता चला तो वे बिना नष्ट किए अलाउद्दीन जो है कड़ा से दिल्ली की ओर बढ़े और उसने रास्ते में लोगों को सोने और चांदी के सिक्के बांटे, क्योंकि वो दक्षिण विजय से इन सिक्कों को लाए थे, मतलब काफ़ी धन इन्होंने वहाँ पे विजय प्राप्त में इकट्ठा किया था। तो इस धन वितरण से लोगों को अलाउद्दीन की ओर आकर्षित किया, लोग जो है उसकी तरफ आकर्षित होने लगे। और जब वो दिल्ली में बैठे इब्राहिम ने ये देखा तो उस जो है देखा तो विरोध जो है उसका असंभव था, वो उसका विरोध करने लगा। तो उसने जो है अपनी माता और मलिक अहमद के साथ दिल्ली छोड़कर मुल्तान की ओर वो भाग जाते हैं। अलाउद्दीन जो है जब दिल्ली में प्रवेश करते हैं तो वे अक्टूबर बारह में विधि पूर्वक अपना राज्याभिषेक करवाते हैं। वे भाग जाते हैं, दिल्ली की गद्दी इस टाइम खाली थी और दिल्ली में जब अलाउद्दीन खिलजी ने प्रवेश किया तो अक्टूबर बारह सौ छियानवे में उन्होंने विधि विधान से अपना राज्याभिषेक कराया और ये जो है दूसरा राज्याभिषेक था अलाउद्दीन खिलजी का, क्योंकि पहला राज्याभिषेक ये जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या करके कड़ा मानिकपुर में ही कर चुके थे अपने आप को सम्राट घोषित, लेकिन बाद में जो विधि पूर्वक कराया गया वो दिल्ली के अंदर। तो दो राज्याभिषेक हुए हैं इनके अलाउद्दीन खिलजी के। अब इनके राजनीतिक अभियान के बारे में देखते हैं, क्योंकि इन्होंने उत्तर भारत और दक्षिण भारत पर काफ़ी विजय प्राप्त की। तो सबसे पहली जो अभियान, जो सबसे पहला आक्रमण था उत्तर भारत पर, वो था गुजरात पर। ये कब से कब तक हुआ? बारह सौ अट्ठानवे से बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में इन्होंने गुजरात पर आक्रमण किया और यहाँ का शासक जो था राय कर्ण था। और इन्होंने जो है दो दो भागों से, दो दिशाओं से गुजरात पर सेना भेजी थी। इस टाइम जो है गुजरात रायकर्ण जो है इनके आक्रमण का सामना नहीं कर पाए तो रायकर्ण ने देवगिरी के शासक रामचंद्र के यहाँ पर शरण ले ली, वो वहाँ पर चले गए देवगिरी के शासक के पास। और यहीं पर इन्होंने सोमनाथ मंदिर, सुल्तान की जो सेना थी गुजरात विजय के बाद में इन्होंने सूरत सही कई, सूरत के सहित कई नगरों को लूटा था। इसमें एक सोमनाथ का मंदिर था जिसे भी इन्होंने लूटा। इसी राज्य के खंबात बंदरगाह पर आक्रमण के समय एक हिंदू किन्नर जो हिजड़े थे मलिक काफूर, उनको जो है नुसरत खां ने खरीदा, जो बाद में अलाउद्दीन के दक्षिण अभियानों का प्रमुख सेनापति बना। मलिक काफूर जो है इनके प्रमुख सेनापति थे। जब ये दक्षिण अभियान करेंगे तब जो है इनके नेतृत्व में ही करेंगे। मलिक काफूर को इन्होंने जो है हजार दिनारी में खरीदा था, इसलिए मलिक मलिक काफूर को हजार दिनारी भी कहा जाता था। तो ये तो था गुजरात पर आक्रमण से संबंधित मत। अब है रणथंभौर पर आक्रमण। तो कब इन्होंने रणथंभौर पर विजय प्राप्त की? 1301 ईस्वी में की थी। रणथंभौर जो है राजपुताना का सबसे शक्तिशाली राज्य माना जाता था और यह जो है पहले दिल्ली का अंग रह चुका था, दिल्ली का राज्य था। खिलजी के आक्रमण के समय यहाँ पर हमीर देव थे, जो राजा थे यहाँ के रणथंभौर के, वो थे हमीर देव। और हमीर देव रणथंभौर पर आक्रमण के लिए इन्होंने सुल्तान ने किसको भेजा था? उलुग खां और नुसरत खां को इन्होंने इसको भेजा। और 1301 में हमीर देव का प्रधानमंत्री रणमल सुल्तान से जा मिला और हमीर देव जो है युद्ध में वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं, मारे जाते हैं और सुल्तान की तरफ से नुसरत खां इस युद्ध में मारे गए। अलाउद्दीन खिलजी की तरफ से कौन मारा गया है? नुसरत खां। और हमीर देव जो हैं वो वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। तो हमीर रासो के अनुसार एक मतलब कहानी है हमीर रासो, हमीर की रानी रंग देवी के साथ अनेक राजपूत महिलाओं ने भी आग में कूदकर जोहर कर लिया था, ऐसा कहा जाता है इस विजय के दौरान। और यह अलाउद्दीन खिलजी पर एक कलंक था क्योंकि काफ़ी औरतें जो हैं मर चुकी थी आग में जलकर। नेक्स्ट विजय आती है चित्तौड़ की विजय जो 1303 में हुई थी।
तेरह सौ तीन में इन्होंने चित्तौड़ पर विजय की और चित्तौड़ की रानी पद्मावती की सुंदरता से प्रभावित होकर अलाउद्दीन ने चित्तौड़ पर आक्रमण की योजना बनाई थी, ऐसा कहा जाता है। तो मलिक मोहम्मद जायसी है जिन्होंने एक कहानी लिखी है पद्मावत नाम की, मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है पद्मावत, इसमें इन्होंने इस बात का उल्लेख किया है। इस अभियान में अमीर खुसरो जो है अलाउद्दीन खिलजी के साथ गए थे चित्तौड़ विजय में, और इस समय चित्तौड़ का जो शासक था वो राणा रतन सिंह था। और यहाँ पर चित्तौड़ के राणा रतन सिंह ने घेराबंदी के साथ सात महीने के बाद जब इन्होंने चित्तौड़ की घेराबंदी करके रखी अलाउद्दीन खिलजी ने, तो जब सात महीने हो गई तो जो राणा रतन सिंह थे इन्होंने आत्मसमर्पण कर देते हैं अलाउद्दीन खिलजी के सामने। और अलाउद्दीन ने चित्तौड़ विजय के बाद में यहाँ का शासक जो है अपने बेटे खिज्र खां को बनाया था और चित्तौड़ के नाम को बदलकर चित्तौड़ की जगह पर इन्होंने एक नगर बसाया, इसके नाम को बदलकर एक नया नाम रखा चित्तौड़ का, जिसका नाम था खिजराबाद, जो इन्होंने अपने बेटे के नाम से ही रखा था। यही जो है इन्होंने खिज्र खां को नियुक्त किया था। नेक्स्ट आता है मालवा की विजय, जो उत्तर भारत की विजय है मालवा। तेरह सौ पाँच में इन्होंने मालवा पर विजय अभियान किया। चित्तौड़ विजय के बाद राजपूतों की रियासतों ने अलाउद्दीन की अधीनता जो है स्वीकार करनी शुरू कर दी थी। उसमें मालवा के राजा जो थे उस टाइम पर महलक देव थे, उन्होंने जो है अधीनता जो है स्वीकार नहीं की थी, इस कारण जो है इन्होंने यहाँ पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट जो आता है मारवाड़ की विजय आती है, जो कि तेरह सौ आठ ईस्वी में हुई थी मारवाड़ विजय। तेरह सौ आठ में सुल्तान ने मारवाड़ को जीतने का प्रयास किया था। मारवाड़ के परमार राजपूत शासक शीतल देव थे उस टाइम, इनसे जो है इनका कड़ा संघर्ष हुआ था, बहुत ज़्यादा इनकी लड़ाई हुई थी और इन्होंने इस पर जो है विजय प्राप्त कर ली। लास्ट विजय जो जालोर की विजय है तेरह सौ ग्यारह में की थी जालोर विजय इन्होंने। यहाँ के शासक थे कन्हन देव, इन्हें जो है इन्होंने हरा दिया था। और जो जालोर की विजय ने अलाउद्दीन खिलजी को राजस्थान की विजय को भी पूरा कर दिया था। जब इन्होंने जालोर पर विजय प्राप्त कर दी तो राजस्थान की विजय भी इन्होंने पूरी कर ली। अब आते हैं इनके दक्षिण अभियान, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट अभियान है अलाउद्दीन खिलजी के। देवगिरी पर आक्रमण। इससे पहले जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के टाइम पर भी देवगिरी पर विजय प्राप्त कर सक, कर चुके हैं, लेकिन अपने शासन के टाइम पर इनके फर्स्ट अभियान था। और अगर अलाउद्दीन खिलजी का ही अभियान देखें तो ये सेकंड अभियान है देवगिरी पर। तो इन्होंने कब किया? तेरह सौ सात से तेरह सौ आठ ईस्वी में इन्होंने देवगिरी पर अभियान किया और मलिक काफूर के नेतृत्व में किया था। इस टाइम जो है यहाँ पर जो राजा थे वो रामचंद्र देव थे, इन्हें जो है ये हरा देते हैं। और यहाँ पर आक्रमण क्यों करते हैं? क्योंकि इन्होंने किसकी हेल्प की थी? इनके यहाँ पर रायकर्ण जो है आ गए थे, इन्होंने इन्हें शरण दी थी, ऐसा कहा जाता है। गुजरात जब विजय कर रहे थे ये अलाउद्दीन खिलजी, इन्होंने जो है ऐसा माना जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने राजा के साथ अच्छा व्यवहार किया और राय रायन की इन्हें उपाधि दी। राजा रामचंद्र देव को ये हराकर दिल्ली भेज देते हैं और इन्हें एक उपाधि देते हैं राय रायन की उपाधि, राय रायन की उपाधि इन्हें देंगे। तो नेक्स्ट जो विजय आएगी वो आएगी तेलंगाना विजय, जो वारंगल की विजय है इनकी तेरह सौ तीन, तेरह सौ नौ से तेरह सौ दस में इन्होंने की है। वारंगल, वारंगल जो था उसके असफल अभियान के कलंक को धोने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने नौ, तेरह सौ नौ दस के बीच में मलिक काफूर के नेतृत्व में सेना भेजी थी यहाँ पर।
मलिक काफूर को देवगिरी के राजा रामचंद्र देव की सहायता भी यहाँ पर प्राप्त हुई थी। और तेलंगाना जो है काकतीय वंश था एक, उसके शासक थे यहाँ पर प्रताप रुद्रदेव। उन्होंने अपनी सेना सोने की मूर्ति बनवाकर उसके गले में सोने की जंजीर डलवाकर आत्मसमर्पण के लिए मलिक काफूर के पास भेज दी थी। इसी अवसर पर प्रताप रुद्रदेव ने मलिक काफूर को प्रसिद्ध हीरा दिया था, जिसका नाम है कोहिनूर हीरा। वो यहाँ सबसे पहले मिलेगा मलिक काफूर को। नेक्स्ट जो विजय आएगी दक्षिण भारत की, वो आती है पांड्य राज्य की विजय। पांड्य राज्य जो था 1311 में इन्होंने इसकी विजय प्राप्त की थी। ये भारत के दक्षिण ये दक्षिण भारत के अंतिम छोर पर था और सुंदर पांड्य, वीर पांड्य दोनों भाइयों के बीच में यहाँ पर जो है गृह युद्ध हो रहा था सिंहासन को लेकर। तो इसका जो फायदा जो है उठाएँगे ये, क्योंकि सुंदर पांड्य ने अपने भाई के विरुद्ध सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी से सहायता मांगी थी और सुल्तान ने इस अवसर का लाभ उठाया और 1311 में इन पर मलिक काफूर के नेतृत्व में आक्रमण कर दिया और इस पर विजय प्राप्त कर ली। नेक्स्ट आता है देवगिरी पर दोबारा से इन्होंने आक्रमण किया 1313 में। एक सबसे पहला किया तेरह सौ सात अब गद्दी पर बैठने के बाद, और सेकंड जो करेंगे 1313 में करेंगे ये। तो 1313 में इन्होंने देवगिरी पर आक्रमण किया। राजा रामचंद्र देव की मृत्यु के बाद में उसका पुत्र बैठता है यहाँ पर शंकर देव राजा बनता है और उसने जो है अपने को दिल्ली शासन से स्वतंत्र कर लिया था और जो है राजा को है सुल्तान को कर देना बंद कर दिया था। इस कारण जो है 1313 में सुल्तान ने मलिक काफूर को दोबारा से देवगिरी पर आक्रमण करने के लिए भेजा था और इस युद्ध में शंकर देव जो है मारे जाते हैं और यहाँ भी मलिक काफूर ने विभिन्न नगरों को लूटा था। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने अलाउद्दीन खिलजी के सभी अभियानों को पढ़ा, क्योंकि दक्षिण अभियान काफ़ी इंपॉर्टेंट है अलाउद्दीन खिलजी के। नेक्स्ट वीडियो में हम अलाउद्दीन खिलजी के सुधार पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए take care, have a good day. और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा।